Hello friends, welcome to FSC channel. दोस्तों एफएससी चैनल में आपका स्वागत करता हूं और दोस्तों ये वीडियो लेकर आया हूं ALLAHABAD HIGHCOURT GROUP C और डी के 2020 के भर्ती के बारे में। तो दोस्तों यदि आप चैनल पे पहली बार विजिट कर रहे हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, जिससे आपको गवर्नमेंट जॉब से रिलेटेड इस चैनल के माध्यम से सारी अपडेट मिलती रहेंगी। तो दोस्तों जितने भी स्टूडेंट ALLAHABAD HIGHCOURT की वैकेंसी का वेट कर रहे हैं कि आखिर ग्रुप सी और डी की वैकेंसी, जो सी में जूनियर असिस्टेंट की पोस्ट होती है, स्टेनोग्राफर की पोस्ट होती है, ग्रुप डी में अर्दली, ऑफिस प्यून, प्रोसेस सर्वर, इन सभी के पोस्ट जो होते हैं वो लोग इंतजार कर रहे हैं कि दो हज़ार की, 2020 की वैकेंसी कब तक आएगी। तो मैं उन लोगों को बता दूं कि इस माह में दोस्तों विज्ञापन जारी करने वाला है ALLAHABAD HIGHCOURT। दोस्तों क्या है रीज़न, अभी जो आरओ का है टाइपिंग टेस्ट हो नहीं पाया है, किन्हीं कारणवश, क्योंकि ALLAHABAD HIGHCOURT जो है इसके पहले जो कुछ रिजल्ट अभी जारी किया है और ग्रुप डी वालों का जो 2018 की वैकेंसी थी उन लोगों का डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन भी हुआ है। तो इन बहुत सारे कारणवश दोस्तों ये वैकेंसी अभी रुकी हुई थी, लेकिन जो अपडेट मिल रही है वो अपडेट ये है कि इस माह में, अक्टूबर माह में ये वैकेंसी आपको मिल जाएगी। इसका विज्ञापन जल्द जारी कर दिया जाएगा। एग्जैक्ट डेट नहीं है दोस्तों, आप कमेंट में पूछते हैं कि डेट बताइए, दोस्तों एग्जैक्ट डेट नहीं पता हो पाता है, क्योंकि दोस्तों अब हाई कोर्ट क्या करता है क्या नहीं करता है, जो भी अपडेट मिलती है, जो भी सूचना दोस्तों से मिलती है, वहाँ पे जो भी फ्रेंड्स हैं तो उनके थ्रू मैं आपको इस चैनल के माध्यम से पूरी तरह से बताने के लिए कोशिश करता हूँ। लेकिन क्या होता है कि वो चीज़ कभी-कभी नहीं हो पाता है। हो सकता है कि इसके पहले मैंने जो बताया था टाइपिंग टेस्ट डेट के बारे में, वो चीज़ नहीं हो पाया। तो दोस्तों इस वजह से मैं क्षमा चाहूँगा, मैं आपको एग्जैक्ट डेट नहीं बता पाऊंगा, लेकिन जो अपडेट है कि अक्टूबर माह में इसका विज्ञापन ग्रुप सी और डी का आ जाएगा, इस बात से मैं पूरी तरह से सहमत हूं। तो दोस्तों हम बात करते हैं कि आखिर ग्रुप सी और डी में लगभग कितने पोस्ट आने की संभावना है। ग्रुप सी में दोस्तों लगभग 1500 पोस्ट आने की संभावना है, जिसमें जूनियर असिस्टेंट के भी पोस्ट होंगे, आपके स्टेनोग्राफर के भी पोस्ट होंगे और साथ ही दोस्तों उसमें ड्राइवर के भी पोस्ट होते हैं। आपको ग्रुप डी में बता दें 1200 प्लस पोस्ट होंगे और ट्यूबवेल ऑपरेटर के होंगे, प्रोसेस सर्वर के होंगे, फैरास के होंगे, प्यून के हैं, ऑफिस प्यून के हैं, अर्दली के हैं। अब दोस्तों एक इसमें पोस्ट होता है स्वीपर का। अब स्वीपर कक्षा 6 पास तो मांग लेता है, लेकिन मैं आपको एक्सपीरियंस के हिसाब से बताऊं और बहुत सारे स्टूडेंट से पूछने के बाद, क्योंकि दोस्तों ग्रुप डी का जो एग्ज़ाम है इन सभी पोस्ट के लिए एक ही तरह के एग्ज़ाम होते हैं, प्री होगा मेंस होगा। लेकिन जो इसमें कैटेगरी जो बना दिया गया है, जैसे ट्यूबवेल ऑपरेटर के लिए आपको डिप्लोमा मांग सकता है, प्रोसेस आप प्रोसेस सर्वर के लिए आपको क्लास टेंथ पास मांगेगा। तो इसी तरह स्वीपर का पोस्ट होता है जिसको क्लास सिक्स पास माँगता है। अब दोस्तों उसमें बात क्या आती है, इस बार नोटिफिकेशन आएगा तो पता चलेगा, लेकिन जस्ट इसके पहले की वैकेंसी की बात करें तो वो एक ऐसी पोस्ट है जिसको कोई भी स्टूडेंट ज्वाइन नहीं करता है सिलेक्शन होने के बाद भी। रीज़न क्या है? क्योंकि उसकी सैलरी जो है दोस्तों उसका फिक्स है, आपको छः हज़ार प्रति मंथ मिलेगा। तो इस वजह से छात्रों में निराशा आ जाती है कि एग्ज़ाम उसी तरह के होने हैं और जो पोस्ट है और सैलरी है कोई मतलब नहीं है। आपको पोस्ट आपको पता है स्वीपर का साफ सफाई करना होगा ऑफिस में, लेकिन आज के डेट में सरकारी नौकरी पाना बहुत मुश्किल काम है और किसी तरह सिलेक्शन भी हो जाता है तो छः हज़ार पे तो कोई ज्वाइन करना नहीं चाहेगा। तो मैं आपको बता देना चाहता हूँ, यदि फॉर्म को आप फिलअप कीजिएगा तो यदि उसमें क्रम पूछेगा तो आप लोग स्वीपर का क्रम में मत डालिएगा, भले ही आपका सिलेक्शन हो या ना हो, लेकिन स्वीपर का डाल देते हैं तो उससे क्या होता है कि यदि आपके मार्क्स कम होते हैं या फिर एज वाइज जब आपके सिलेक्शन होता है तो वहीं पे दिक्कत शुरू हो जाती है। थोड़ा सा भी मार्क्स पॉइंट फाइव भी कम रहेगा तो आपको पोस्ट वो दे दी जाती है, जिससे आप खुद ही ज्वाइन नहीं करेंगे। अब दोस्तों बात करते हैं इसके री अलॉटमेंट में 2018 की वैकेंसी का, क्योंकि दोस्तों बहुत सारे ऐसे स्टूडेंट हैं जो परेशान हैं कि आखिर री अलॉटमेंट कब तक होगा। तो दोस्तों मैं आपको केवल यही सजेशन देना चाहूँगा कि आप ALLAHABAD HIGHCOURT के ऑफिस पे जाकर संपर्क कीजिए, वहीं से आप इस बात की जानकारी लीजिए कि री अलॉटमेंट डेट कब तक होगा। क्योंकि दोस्तों मैं उसी तरह आंधी तूफान की तरह बात करूंगा कि इस महीने हो जाएगा, उस महीने हो जाएगा, तो इससे आपको फ़ायदा नहीं होने वाला है और मेरे चैनल के जो भी सब्सक्राइबर हैं वो लोग निराश ही होंगे और जो भी वीडियो पड़ती है उसको भी डिसलाइक करेंगे। तो आप यदि परेशान हैं कि आखिर कब तक होगा री अलॉटमेंट ग्रुप सी का, तो आप एक बार ऑफिस पे जाके, ALLAHABAD HIGHCOURT जाके पता कर लीजिए और वहाँ से जो आपको जानकारी मिलेगी वो सही रहेगी, क्योंकि दोस्तों मेरे पास कोई इसकी सटीक जानकारी नहीं है। दोस्तों मैं आपसे क्षमा चाहता हूं कि री अलॉटमेंट से रिलेटेड आप यदि पूछेंगे तो मैं आपसे यही सजेस्ट करूंगा कि आप ALLAHABAD HIGHCOURT ऑफिस से ही संपर्क कीजिए, वहीं से पता कर लीजिए, क्योंकि दोस्तों गलत सूचना देने से मुझे कोई लाभ नहीं होगा और आपको भी कोई लाभ नहीं होगा, क्योंकि इंतज़ार बहुत हो चुका है, इतने ज़्यादा स्टूडेंट परेशान हैं, कब से वेट कर रहे हैं, ये मैं अच्छी तरह से समझ रहा हूँ। तो दोस्तों अब बात करते हैं नए स्टूडेंट की। तो जितने भी लोग इसकी तैयारी करना चाहते हैं वो लोग तैयारी अपना शुरू कर दें और दोस्तों ये डिसाइड आप नहीं कर सकते कि वैकेंसी कब तक फाइनल होगी। आपको पता होगा कि इतनी ज़्यादा बेरोजगारी है आज के डेट में कि इतनी धीमी गति से हर एक काम हो रहा है, लेकिन इसका ये भी नहीं है कि आपको इस वैकेंसी का वेट करना पड़े। हो सकता है बहुत जल्दी इस इसे फाइनल भी कर दें, क्योंकि विज्ञापन जारी करने के बाद लगभग डेढ़ महीने बाद ही एग्ज़ाम करा लिया जाता है। तो आप बेहतर ढंग से तैयारी करते रहिए। और जो लोग ग्रुप सी के लिए अप्लाई करेंगे, यानी क्लास ट्वेल्थ पास होंगे, वो लोग टाइपिंग ज़रूर करते रहें। अभी से टाइपिंग करते रहें, क्योंकि आपको समय नहीं मिलेगा टाइपिंग के लिए। डेढ़ दो महीने में आप टाइपिंग की तैयारी नहीं कर पाएंगे। और इससे रिलेटेड मैं अगली वीडियो में ज़रूर बातें करूंगा। और आपके मन में इससे रिलेटेड कोई सवाल होगा तो आप कमेंट बॉक्स में पूछ सकते हैं, जैसे कि पोस्ट से रिलेटेड ग्रुप सी में कैसे तैयारी करें, किस बुक से तैयारी करें, ग्रुप डी के लिए क्या करना होगा, कहाँ से क्वेश्चन आते हैं, इन सभी के सवाल मैं ज़रूर दे सकता हूँ। तो आज की वीडियो दोस्तों यहीं पर समाप्त होती है। तब तक के लिए धन्यवाद। Take care, bye bye.